आप ध्यान से अगर देखेंगे तो ये प्रकृति के द्वारा बनाया हुआ एक अद्भुत फल है, जिसे जामुन कहते हैं। इसके अनेकों औषधीय गुण हैं। अब अनेकों औषधीय गुण तो मैं आपको तुरंत बता नहीं सकता, लेकिन एक दो अगर कहूँ तो आपका पेट खराब हो गया है तो आप दबा के खा लीजिए जामुन, आराम मिल जाएगा। मार्केट में अभी कुछ डायबिटीज़ जैसे भी बीमारी फैले हुए हैं तो आप इसमें भी जामुन फायदेमंद होता है। कैसे? जामुन का आप गुठली निकालिए, उसे सुखा दीजिए, उसका पाउडर बना दीजिए और एक चम्मच खा लीजिए सुबह गुनगुने पानी के साथ। खाली पेटे खा लेंगे तो और अच्छा होगा। आप चाहते हैं कि और जल्दी ठीक हो जाए आपका डायबिटीज़ तो उसमें करेले का बीज भी मिला दीजिए, मतलब करेले का बीज का भी पाउडर बना लीजिए और नीम का भी फल जो सूखा हुआ है उसका पाउडर बना लीजिए, मतलब नीम का पाउडर बना लीजिए, नीम के फल का और करेले का बीज का और जामुन के गुठली का पाउडर बना लीजिए। सुबह उठिए, आधे आधे चम्मच तीनों को आपस में मिक्स कर दीजिए, तब हो जाएगा डेढ़ चम्मच और खा लीजिए। लगातार ढाई से तीन महीने आप खा लीजिए, आपको शुगर से आराम मिल जाएगा। आप फिर शुगर टेस्ट करा लीजिए, कितना मुफ्त का मेडिसिन है शुगर का और कितना अद्भुत फल है ये प्रकृति का। इसीलिए कहा जाता है प्राकृतिक रक्षति रक्षिता। भाई ये गीता में नहीं लिखा है, ये मैंने खुद से बनाया है, इसलिए खोजना नहीं गीता में जाके। चलिए।